हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel, another day another vlog in my life. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। तो जनाब आज मैं इस ब्लेंडर को इसका स्टार्ट करने लगी थी, जिसे कहते हैं ना कि इफ्तिताह करने लगी थी मैं। <laughs> इसकी ओपनिंग सेरेमनी थी, तो मैंने कहा चले आपके साथ एक चीज़ बनाती हूँ, उसकी रेसिपी भी शेयर करती हूँ। समर ड्रिंक है, बहुत मज़े का बनेगा, आपने ट्राई करना है। एक्चुअली असल इम्तिहान आज इसका पूरा हो जाएगा क्योंकि मैंने यहाँ पे ले ली हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। बड़े सिंपल इंग्रेडिएंट्स हैं, हम बना रहे हैं जी।
जी तो आज।
आज जो चीज़ हम बना रहे हैं उसको कहते हैं जी स्ट्रॉबेरी फ्रोज़े, और बड़ा मज़े का ड्रिंक बनता है। ये स्लशी सी बनती है, लाइक ये बिल्कुल लिक्विड ड्रिंक नहीं होगा, ये आप स्ट्रॉ के साथ पियेंगे लेकिन आपको स्लर्पी वाला इसका टेस्ट आएगा। इसके लिए हमने क्या ले लिया, एक कप हमने ले लिया आइस, और ये मैंने देखना है कि ये आइस मैंने इतने बड़े वाले क्यूब्स लिए हैं, मुझे ये देखना है कि इसको ये कितना अच्छा क्रश करता है। मैंने इसमें ले लिया आइस, एक कप मैंने ले लिए स्ट्रॉबेरीज, फ्रेश स्ट्रॉबेरीज हैं, धो ली हैं मैंने। और एक हमने लेना है कोई भी जो भी आ, सॉफ्ट ड्रिंक है, मैंने जिंजर लिया है, आपके पास जो भी है सेवन अप है या कुछ भी आप उसको ले सकते हैं। तो चलें जल्दी से आपको इसकी रेसिपी दिखाती हूँ, फिर आप बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे, सबसे पहले मैं आइस डालूंगी, आइस, फिर इसमें हम डाल देंगे जी स्ट्रॉबेरीज। और ये ये जो मैंने ड्रिंक लिया ये मैंने ठंडा लिया, फ्रिज में रखा हुआ था तो ये ठंडा है, इसको भी हम इसमें पूरा ऐड कर देंगे ऐसे। और उसके बाद हमने इसको क्या करना है, सिंपली हम इसको क्रश करेंगे। और मुझे सिर्फ ये चेक करना है कि ये जो ब्लेंडर है ये इस आइस को कैसे क्रश करता है। ये इसका आज वो कहते हैं ना कि इसका आज एग्जाम है, तो आज हम इसको देखते हैं कैसे ये करेगा, अच्छा करता है नहीं करता, सब पता चल जाएगा जी आज हमें। चलें इसको हम रखते हैं प्रॉपर इसकी लिड ऐसे, और इसको हम कर देंगे बंद ऐसे। तो चलें अब मैं इसको यहाँ पे इसके डिफरेंट सिस्टम है, जो मैं इसको पहले ऑन करूंगी तो ऑन करते ही यहाँ पे इसकी लाइट ऑन हो जाती है। यहाँ पे लिखा हुआ है आइस क्रश है, स्मूदीज हैं, एक्सट्रैक्ट है। ये इन्होंने सिर्फ दो चीज़ों को हाईलाइट किया, उनको पता है इसमें क्या है। तो हम इसको यूँ करते हैं, आइस क्रश के ऊपर डाल देते हैं। ये रुकता है, खुद ही चलता है, खुद चलेगा खुद रुकेगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे इसके सेकंड्स चल रहे हैं, तो ये खुद चल रहा है, खुद रुक रहा है। और जब ये बंद होगा तो इनके मुताबिक ही कम्प्लीटली रेडी होगा।
चलें, इसका टाइमर हो गया ज़ीरो। अब हम इसको ओपन जी मैंने इसको ओपन किया, अब मैंने इसको टेस्ट किया तो इसमें थोड़ा सा मीठा कम है, तो मैं इसमें क्या करूँगी, टू टीस्पून मैंने इसमें शुगर के ऐड कर देना है, क्योंकि मैंने इसलिए पहले ऐड नहीं की थी क्योंकि समटाइम स्ट्रॉबेरी बहुत ज़्यादा मीठी होती है ना, तो फिर उसका फ्लेवर आपको बहुत ज़्यादा मीठा लगता है। तो बस अब हम इसको जल्दी से एक दफ़ा और करते हैं, इसको हम बंद, इसको हम मिक्स करते हैं, फिर हम इसको निकालते हैं। और इसके ये देखें बड़ी अच्छी एक ऐसे लिड बनी हुई है यहाँ पे, इसको आप ओपन करें तो ये जग का काम भी देगा। तो चलें, और ये चेक कर लें जी आप, वाह, ये आप चेक करें, और इतना ज़बरदस्त उसका टेक्सचर इसने बनाया, बहुत अच्छा बनाया। लाइक मैंने तो इसको पास कर दिया है पहले जो अटेम्प्ट मैंने किया उस पर, लेकिन स्लोली स्लोली जैसे मैं इन चीज़ों को यूज़ करती रहूँगी मैं आपको इसके बारे में और डिटेल से बताती रहूँगी, क्योंकि अगर किसी लोगों ने जो मेरे व्लॉग्स देखते हैं अगर वो ख़रीदना चाहते हैं और तो वो अगर इन्वेस्ट करेंगे तो क्या उनका जो पैसे हैं वो वेस्ट तो नहीं हो जाएंगे। चलें जी, हमारा ड्रिंक हो गया है रेडी। जनाब अब मैं आपको दिखाती हूँ, ड्रिंक रेडी हो गया, सबको मैंने दे दिया, थोड़ा थोड़ा सबने ट्राई किया, बहुत अच्छा लगता है सबको। लेकिन ये मैंने एक्चुअली स्पेशली आप लोगों के लिए बनाया था कि आपको इसकी रेसिपी दे दूँ और मैं थोड़ा ब्लेंडर को भी चेक कर लूँ कि कितने बड़े आइस क्यूब्स मैं किसी और चीज़ में नहीं डालती हूँ, तो वो उस पर तो मेरा दिल बड़ा खुश हो गया। अब मैंने कहा चलें आपके साथ ये शेयर करती हूँ कि मैं अपना जो भी अचार लेके आती हूँ उसको लॉन्ग टाइम सेव करने के लिए मैं क्या करती हूँ। बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं गुल आप अचार खाती हैं तो आपका अचार ड्राई नहीं हो जाता, हम जब भी अचार लेते हैं हमारा अचार ड्राई हो जाता है। तो देखें इस अचार में ऑयल बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल ड्राई अचार है। और बिल्कुल मैं आपकी बात से एग्री करती हूँ कि अगर अचार बहुत ज़्यादा ड्राई होता है ना उसको खाने का मज़ा नहीं आता। अचार का जो ऑयल होता है ना, जो उसका तेल होता है, उसका भी एक अपना फ्लेवर होता है। मुझे तो वो इतना अच्छा लगता है, अल्लाह मैं आपको क्या बताऊँ, मैं बहुत ज़्यादा खाती हूँ। और इस वक्त मैं जब देख रही हूँ तो मेरे मुंह में पानी आ रहा है, सच कह रही हूँ, बिल्कुल झूठ नहीं बोल रही। मैं क्या करती हूँ, अचार को मैंने उसके कंटेनर में ही निकाल दिया बैग से, और अब मैं क्या करूँगी, कोई भी ऑयल, मेरे पास कैनोला ऑयल है और ये सबसे अच्छा ऑयल होता है अचार के लिए, इसको मैंने जी डाल दिया है अचार के अंदर। और इतना डालना है कि आपका अचार इसमें आपको लगे कि वो सारा ऑयल ऑयल उसके ऊपर आ गया है। अगर उसमें ऑयल कम होगा तो आपका अचार ड्राई हो जाएगा। आगे भी जैसे जैसे मैं देखूंगी कि अचार में ऑयल कम हो रहा है, मैं इसमें और ऐड करती जाऊंगी। अगर आप अचार में ऑयल डालेंगे तो आपका अचार कभी भी ना ड्राई होगा, ना उसमें फंगस लगेगी, ना वो ख़राब होगा। और दूसरी चीज़ कि अचार के अंदर आपको को अपना हाथ नहीं लगाना चाहिए, कहते हैं अगर हाथ लगाएंगे तो उसमें फंगस आ जाती है। मैं कोशिश करती हूँ कि मैं फ़ोर्क या स्पून के साथ ही उसको मैं निकालती हूँ या मैं रखती हूँ।
तो ये छोटी छोटी टिप्स होती हैं। हमारे बचपन में तो घरों में अचार बना करते थे, मुझे याद है मेरी दादी घरों में अचार बनाती थी, इतने ज़्यादा बड़े बड़े मर्तबान होते थे जिसमें हमारे घर में अचार बना करते थे। तो वो बात तो नहीं, लेकिन ये अचार भी मुझे बहुत अच्छा लगता है और मिर्चों का अचार तो उसकी क्या ही बात है। तो बस जनाब घर के मैंने काम शाम किए हैं, आज बहुत दिनों के बाद जा रही हूँ जनाब मैं मसाज के लिए। लास्ट टाइम मैं गई थी, लेकिन मैंने उस वक्त शायद फ़िल्म किया था, मैं भी उसको मैंने लगाया था कि नहीं, क्योंकि कभी कभी ये होता है कि मेरा फ़िल्म करने का प्लान नहीं बन रहा होता। अगर मैं ख़ुद ड्राइव कर रही होती हूँ ना तो मुझे बड़ा मुश्किल लग रहा होता है उसको फ़िल्म करना, फिर अंदर जाना। और कभी कभी अगर बहुत ज़्यादा लोग वहाँ बैठे होते हैं तो भी कंफर्टेबल फील नहीं हो रहा होता कि आप कैसे जाके वहाँ पे व्लॉगिंग करेंगे। लेकिन आज मैंने सोचा था कि चलें थोड़ी थोड़ी व्लॉगिंग करती रहूँ, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से मैं इतनी छोटी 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 चीज़ें आपके साथ शेयर कर रही हूँ, मैं देख रही हूँ कि आप लोग उसको बड़ा पसंद कर रहे हैं। लाइक आपको शायद ये छोटे छोटे दिन की जो मेरी डिटेल्स होती हैं वो आपको अच्छी लगती हैं, आपको पता चल जाता है कि मैंने अपना पूरा दिन कैसे गुजारा है। तो बस अभी जनाब हम निकले हैं जी मसाज के लिए, मेरे घर के बिल्कुल करीब ही है, पाँच से सात मिनट की ड्राइव पे है। तो मुझे इसलिए कन्वीनियंट लगता है क्योंकि मैंने एक टॉय समझ जाना होता तो जब मैं इधर जाऊँ तो मुझे अच्छा लगता है कि मैं जाऊँ तो मुझे बहुत ज़्यादा ड्राइव करके ना जाना पड़े ना आना पड़े और मुझे राइड भी ना लेनी पड़े, मैं ख़ुद ही चली जाऊँ। देख लें आज इत्तेफाक की बात है, आज मैं आई हूँ तो मैं अकेली हूँ यहाँ पे और कोई बंदा नहीं है और इवन रिसेप्शनिस्ट भी नहीं बैठी थी, I don't know वो पीछे कोई किसी काम के सिलसिले में गई है। तो मैंने कहा चलिए आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ ये पूरा का पूरा जो इनका ये मसाज एडिक्ट वालों का एक छोटा सा इनका बहुत प्यारा लाइक साफ़ सुथरा जैसे अंदर आते हैं इतनी अच्छी एसेंशियल ऑयल्स की खुशबू आती है, मुझे वो इतनी अच्छी लगती है। और आपको पता है मुझे एसेंशियल ऑयल्स बहुत अच्छे लगते हैं, मुझे बड़ा रिफ़्रेश फील होता है। तो बस जनाब मैं आई थी, मैं अपने अपॉइंटमेंट से तकरीबन टेन मिनट्स पहले आके पहुंच गई थी और अब मैं वेट कर रही हूँ मेरी बारी के आने का। तो उन्होंने मुझे बोला आप टेन मिनट अर्ली हैं, तो मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं बैठ जाती हूँ, मैं वेट करती हूँ, जब मेरी बारी आएगी तो चली जाऊँगी। कभी कभी ऐसा होता है ना जब आपकी अपॉइंटमेंट होती है तो आप बहुत जल्दी ही घर से निकल जाते हैं, तो मेरे साथ तो ये अक्सर ऐसा होता है क्योंकि मुझे इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान होता है कि मैं लेट ना हो जाऊँ। तो जनाब हो गया जी मेरा मसाज, मसाज करवा के अब मैं वापस जा रही हूँ घर। बड़ा ही मज़ा आया, रिलैक्सेशन मसाज मैं करवाती हूँ। आप लोग हमेशा पूछते हैं कि गुल आप कौन सा करवाती हैं मसाज, तो हम लोग मैं करवाती हूँ जनाब रिलैक्सेशन मसाज, क्योंकि मुझे वो बहुत अच्छा लगता है। मुझे अपनी बॉडी को रिलैक्स ही करना होता है। अल्हम्दुलिल्लाह बॉडी में वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो बस जाओ रिलैक्स हो के एक घंटे के बाद आप आ जाओ। मैं घर आई तो मेरे लिए एक सरप्राइज़ आया हुआ था, तो ये किसी ने जी भेजा थे फूलों के बुके, मेरे लिए एक बुके था और उसके अंदर कार्ड भी लिखा हुआ, मैं आपको दिखाती हूँ। ये अभी खोला, इन्होंने खोला नहीं था, कहते हैं कोई डिलीवर करके गया है, तो I don't know किसके लिए था। तो जब मैं देखा तो मेरे लिए ही था। <laughs> तो ये है मेरी आ, मैंने आपको बताया कि मैं थोड़ी सी साइड पे छोटी मोटी एक जॉब भी करती हूँ पार्ट टाइम। तो जब मैं जॉब करती हूँ तो ये मेरे ऑफिस की तरफ से आया था और उन लोगों ने मुझे thanks का दिया था जी, कार्ड भी है और thanks के फूल भी हैं, तो ये बड़े अच्छे लग रहे थे। मैंने कहा चलें आपके साथ जल्दी से मैं शेयर कर देती हूँ। तो चलें जनाब, ये था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आज का ये व्लॉग आपने एंजॉय किया होगा। आपके साथ मैंने छोटे छोटे दिन की सारी रूटीन शेयर कर दी कि मैंने आज अपना दिन कैसे गुजारा। उम्मीद करती हूँ आपने एंजॉय किया होगा। अगर अच्छा लगा है तो कल फिर वापस आइएगा मेरे चैनल पे, मैं मिलूँगी आपके साथ सेम टाइम पे सेम चैनल पे एक और नए व्लॉग के साथ। तब तक रखिएगा आप अपना ख्याल, मुझे रखिएगा आप अपनी दुआओं में याद। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।